in दिनों social media पर मोबाइल की घंटी से popcorn बनाने के कई videos viral हो रहे हैं। in videos में दावा किया जा रहा है, एक मेज पर कुछ भुट्टे के दाने रखे जाते हैं और फिर एक एक कर वहां मौजूद लोग अपना mobile phone भुट्टे के दानों के किनारे रख देते हैं। उसके बाद मोबाइल पर रिंग करके घंटी बजाई जाती है। ऐसा लगता है कि फ़ोन बजने के साथ वाइब्रेट भी हो रहा है। बस फिर कुछ सेकंड के भीतर भुट्टे के दाने भी हवा में उछलने लगते हैं और popcorn बनकर वापस लौटते हैं। ये videos नहीं बल्कि सबूत हैं जो मोबाइल की घंटी से भुट्टे के दाने को popcorn बनाने का दावा कर रहे हैं। लेकिन वीडियो डराता भी है और वो इसलिए अगर मोबाइल भुट्टे के दाने को popcorn बनाने की ताकत रखता है तो सोचिए ये आपके शरीर के लिए कितना खतरनाक हो सकता है। हालांकि कुछ वीडियो हमें ऐसे भी मिले जिसमें मोबाइल की घंटी से popcorn वाला प्रयोग सफल होता नहीं दिख रहा था। वीडियो में उसी तरीके से भुट्टे के दानों को mobile phone के बीचों बीच रखा गया। घंटी बाजी, वाइब्रेशन हुआ, इंतजार भी किया, लेकिन कुछ नहीं हुआ। इसलिए हमने जेएनयू के जियोफिजिसिस्ट डॉ सौमित्र मुखर्जी से संपर्क किया। डॉ सौमित्र मुखर्जी ने हमें बताया कि मकई के दाने में नमी होती है। जब इन दानों को माइक्रोवेव के भीतर या कुकर में रखा जाता है तो पानी सुखाकर एक गैस क्रिएट होती है। उस गैस के प्रेशर से मकई के दाने फूटते हैं और popcorn बनते हैं। लेकिन वीडियो में जो होता हुआ दिखाया जा रहा है वो संभव नहीं है, क्योंकि अगर mobile phone के जरिए इतनी गर्मी पैदा होती कि वो मकई के दाने की नमी सुखा सके और वहां गैस क्रिएट कर सके तो आसपास की चीज़ों पर भी असर पड़ता। मुमकिन है कि viral वीडियो में जिस मेज पर भुट्टे के दाने रखे गए हैं उसके नीचे गर्म करने वाली कोई चीज छिपा कर रखी गई हो या फिर वीडियो एडिटिंग के जरिए वो दिखा दिया गया जो असल में हो ही नहीं रहा था। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।